अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top Smarties drama serial Dhoka. Komal तो हादी के साथ भागकर निकाह करना चाहती थी, इसलिए हादी को अपने साथ निकाह के लिए ले भी गई। लेकिन हादी को आज भी अपने चचा की इज़्ज़त का बहुत ख्याल है, इसलिए उसे समझाते हुए घर ले आया। नहीं, हम लोग ऐसे निकाह नहीं करेंगे, मेरे चचा जान सबको क्या जवाब देंगे, वो तो जीते जी मर जाएंगे। कोई बात नहीं कोमल, तुम्हें लड़के वाले देखने आ रहे हैं, अभी शादी तो नहीं हो रही ना, तुम उनके सामने जाओ, अगर वो पसंद करेंगे तो फिर बात आगे बढ़ेगी ना, अभी तो सिर्फ मिलना है। इस तरह से कोमल को बातों में लगा के वो कोमल को वापस ले आता है। घर वाले सभी बहुत परेशान थे कि हादी कोमल को कहाँ ले गया, लेकिन हादी ही है जिसने सबकी इज्जत बचाई, सबका मान रखा। अब यहाँ पर घर आए तो सबकी जान में जान आई, तो कोमल सबको बता देती है कि वो निकाह करना चाहते थे, लेकिन हादी ही है जो उसे समझाकर घर वापस लेकर आया है।
चचा
चचा जान की तो आंखें खुशी से चमक उठी कि हादी तो हीरा बच्चा है। वो हादी के बहुत मशकूर है, लेकिन चची को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। चची ने बस अफरा तफरी में जल्दी से सारे इंतज़ामात किए कि लड़का वाले आ रहे हैं। ऐसे में अहमद की फैमिली आ ही जाती है, तो कोमल जो बिल्कुल तैयार नहीं हुई, ऐसे ही उनके सामने आ गई। तो यहाँ पर माँ बात को टालते हुए कहने लगी, मेरी बेटी की तबीयत ठीक नहीं, इसलिए इस हुलिये में आई है। लेकिन अहमद को तो सिर्फ कोमल से शादी करनी है और ये शादी तय भी हो जाएगी, क्योंकि अहमद पहले से शादीशुदा है और अब उसे दोबारा से शादी करनी है। क्या मामलात बनते हैं अहमद की ज़िंदगी के, ये हमें आगे चलकर पता चलेगा। लेकिन जैसे ही लड़के वाले नीचे आए, ऊपर हादी की सांसें ही अटक गई। अपनी माँ से कहने लगा, खूब तैयार होकर उनके सामने चाय पेश कर रही होगी, अभी थोड़ी देर पहले ही मुझसे निकाह की डिमांड कर रही थी।
कोमल।
लड़कियां भी कितनी अजीब हुआ करती हैं ना, ख़ानदान की इज्जत के लिए क्या कुछ नहीं करना पड़ता। माँ भी बेबसी की आलम में सिर्फ बेटे को दिलासा ही दे सकती है और कुछ नहीं। ऐसे ही अहमद की फैमिली कोमल को देखकर तो चली गई। कुछ दिन के बाद हाँ में जवाब भी आ जाता है। माँ तो बहुत खुश है। कोमल को बताने लगी कि अहमद की फैमिली ने तुम्हें कबूल कर लिया, वो तुम्हें पसंद करते हैं और अब तुम्हारी शादी बहुत जल्द हो जाएगी। कोमल तो हक्की बक्की रह गई, कैसे पसंद कर सकते हैं, मैं तो कोई तैयार भी नहीं हुई थी। लेकिन यहाँ पर उन्होंने पसंद तो कर ही लिया। अब यूं ही आहिस्ता ही आहिस्ता दिन बदलते जाएंगे और रिश्ते भी। अहमद के साथ कोमल की शादी हो जाएगी। हादी बेचारा बस देखता ही रह जाएगा, क्योंकि उसके पास ना तो अच्छी जॉब है ना ही पैसा कि वो बड़े ही हक से कोमल का रिश्ता मांग सकता। लेकिन ये अहमद कोमल के दामन पर ऐसा धब्बा लगाएगा कि उसको तलाक ही दे देगा, तो फिर चची जान के पास सवाए हादी के कोई रास्ता नहीं बचेगा। हर तरफ से धोखा मिलेगा, तभी तो हादी की याद आएगी। तो फ्रेंड्स, आपको आने वाली इस एपिसोड का छोटा सा रिव्यू कैसा लगा ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो बहुत आसानी से देख सकें। अल्लाह हाफिज़।